पीम ने नाम नहीं लिया सुधान्शु जी आप नाम बता दीजे किसकी तरफ इशारा है क्यों अभी तक तो कोई ऐसे मिलता जुलता नहीं दिख रहा है के सी आर पहुंचे नितीश और तेजसी से मिलने उस पर था किस पर इशारा था समझने वाले समझ रहें ना समझे वा नाड़ी है परन्तु मैं आज बताना चाहता हूं आज प्रधान मंत्री ने जहां बोला कोची में वो गए थे उन्होंने आएनेस विक्रांत का उद्गाटन किया जो भारत में बना हुआ पहला स्वदेशी एरक्राप्ट कैरियर है यहां राइफल नहीं मना सकते थे हम पिस्टल नहीं मना सकते थे यहां लोजिकल लगती है यही पहली शुरुवात है कि इमानदारी से नियत क्या थी ब्रस्टाचार करने के और दूसरा जो बताया कि सबसे आदा जाके लगा बिहार में पहुंचा यह बताईए लालू प्रसाद यादव जी के ऊपर चारा घुटाले कारोफ कब लगा कब चार शीट हुए 1996-1997 में मोदी जी जुम्मेदार है मतलब गजब का तर्क यह लोग देते अब यह बताईए मुलाइम सिंग्जी के ऊपर मायवती जी के ऊपर किस जमाने से आरोफ है हम लोग थे कहीं DMK के नेताओं पर किस जमाने के आरोफ है जब हम सत्ता में नहीं थे यह कह रहे ना कि कोई हमारे परदानम हैIl संदे की भ sistema और और परस्तां मान वाला काणंग इंद्रा जी संड़े जी राजी्जी के जमाने में परदानमन्तरि प्र नरसीमाराओं पे इतने रगोट की प्रिदानमंतरी हट्ने के बाद को हुदना कोट उना पड़ा और कोईला घोटाला मनमोहन सिंग के जमाने में वही था जिस पे लिका सीडियाई केस पैरेट है तो बाकित छोड़ी तो पधान मंत्रियों जमाने हमको कही नहीं नहीं तो पैसा खुदा तो नहीं पर खुदा से कम भी नहीं बंगारु लक्षमन अध्यक्ष होते हुए बहुत लेते हुए वीडियो अच्छा इनसे पूछिए बंगारु लक्षमन पर किस केस में चलाता कौन सा सौधा था नाम बताएं सौधे का अध्यक्ष थे मैं वहीं कह रहा हूं आप भी बता दीजिए वीडियो ता सौधे का ना यही मैं कह रहा हूं जब यसे आरोफ है आपकारी नीती आरोफ है बोफोर्स आरोफ है बताओ तो कौन सी खरीद का था भी पता दीजिए वाजा बताईए बंगारु लक्षमन तो कर रहे हैं राजीव गादी पे बोफोर्स में आरोफ था मनमान सिंगी पे कोईला घोटाले में था नर्चिमारा उपे चीनी घोटाले में था इंद्रा जी पे नगरवाला में था नहरू जी के जमाने में कृष्टमेंन में बचारें बताओ तो नाम अब इस पर आ रहा हूं देखिए इस लिए मैंने और हम सब्सक्ता में थोड़ी हैं हैसित नहीं थी तब आप पोदी जी पे आरोप लगाना बिलकु निराभा